Hi guys, welcome back to my channel. इस वीडियो में आपका बहुत ज़्यादा स्वागत है। iPhone XR के ऊपर ना iOS eighteen का जो सॉफ्टवेयर अपडेट है वो मैंने इंस्टॉल किया है और इस आईफोन में ये अपडेट कैसा परफॉर्म कर रहा है मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं, मैंने अपने iPhone XR को फोर्टीन प्रो की हाउसिंग में कन्वर्ट कर रखा था। सो अभी भी मैंने I mean यही यूज़ कर रहा हूँ। सो मैं आपको दिखाऊँगा कि ये iPhone XR कैसा परफॉर्म कर रहा है iOS eighteen के ऊपर। सो यहाँ पर आपने देख ही लिया है कि ये जो मैं अपना iPhone XR है वो iOS eighteen पर ये बिगर ऐप आइकन्स यूज़ कर रहा हूँ और ऑफ कोर्स यहाँ पर आप सारी चीज़ें चेकआउट कर पा रहे हो जो कि जनरल सेक्शन में, सेटिंग्स में, अबाउट में लेके चलता हूँ तो यहाँ आप चीज़ें देख सकते हो iOS eighteen dot O iPhone X R. So सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा इसका बैटरी। सो बैटरी हेल्थ के केस में चलते हैं। सो यहाँ पर सेटिंग्स आप देख लो, फुल you I change कर दिया है, एप्लीकेशंस को अलग से कैटेगराइज कर दिया है और बैटरी को टॉप पर ले गए हैं पहले नंबर पर, पहले सेक्शन में बैटरी और सेलुलर, राइट। सो यहाँ पर बैटरी हेल्थ जो मेरे फ़ोन की अठहत्तर परसेंट ही थी और अभी भी अठहत्तर की अठहत्तर है। सो ये फ़ोन की ओरिजिनल बैटरी है। जस्ट बैटरी इंपॉर्टेंट मैसेज इसीलिए शो हो रहा है क्योंकि इसकी हेल्थ डिग्रेड हो गई है। अस्सी परसेंट से कम हो जाए तो आपको मैसेज आना शुरू हो जाएगा। अब बढ़ते हैं सेकंड। सो दोस्तों अभी जो आप लुक देख सकते हो यहाँ ऐप आइकन्स की, ये मैंने खुद चेंज करे हैं। आपको ये कस्टमाइजेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसके लिए गाइस आपको होम स्क्रीन के ऊपर एडिट बटन के ऊपर क्लिक करके कस्टमाइज़ कर लेना है और यहाँ अपने हिसाब से अपने ऐप आइकन्स डिसाइड कर लो, ऑटोमेटिक या फिर लाइट या लार्जर के smaller. So it's totally up to you. iOS eighteen में XR में भी हमें बहुत सारी कस्टमाइजेशंस का ऑप्शन देखने को मिलता है जो कि बढ़िया चीज़ है। यहाँ कंट्रोल सेंटर में भी आप देख सकते हो तीन चार प्रकार के हमें जो है ना कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं और हैप्टिक्स काफ़ी बढ़िया हैं। सो यहाँ पर आप देख सकते हो होम सेटअप, यहाँ नेटवर्क के रिगार्डिंग, यहाँ पर म्यूज़िक का और ये सारा का सारा कंट्रोल सेंटर। आपको इसमें बहुत सारी कस्टमाइजेशंस देखने को मिलती हैं। आप जितने चाहो उतने कंट्रोल्स ऐड ऑन कर सकते हो। यहाँ पर आपको मल्टीपल करोड़ों ही कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं। आप अगर अपने फ़ोन में इंस्टॉल करोगे तो आपको देखने को मिलेंगे, वरना एक एक करते तो बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है, करेक्ट। सो यहाँ बढ़िया चीज़ क्या है कि आप किसी भी कंट्रोल का साइज़ चेंज कर सकते हो, कम कर सकते हो, छोटा कर सकते हो, जो भी आपको अलाउ करता है, राइट। सो, आप अलग अलग प्रकार के कंट्रोल सेंटर सेट कर सकते हो। ये आप देखो काफ़ी सारी कस्टमाइजेशंस जो है ना वो काफ़ी बढ़िया अब आप हाई लेवल पर कर पाओगे, जो कि ठीक है, पसंद आया यार मेरे को ये चीज़ बढ़िया है और सही भी है, राइट। सो मेरे को ये काफ़ी कंट्रोल सेंटर काफ़ी ज़्यादा पसंद आया और आप इसको अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं डिज़ाइन करने के लिए, राइट। सो यहीं पर ही आपको कंट्रोल सेंटर में ये पावर बटन देखने को मिल जाता है, जिससे आप अपना फ़ोन स्विच ऑफ कर सकते हो। पावर ऑफ मेन्यू ये आपको यहीं से ही दे देगा। सो, बढ़िया चीज़ है। सैमसंग में ये फीचर पहले से ही था और I believe x iPhone में यहाँ पर ये अभी फीचर दे दिया गया है।
सो, हम जो है ना अब अपने लॉक स्क्रीन पर टूगल्स वगैरह चेंज कर सकते हैं, हम अब अपनी ऐप्स को हाइड कर सकते हैं, लॉक कर सकते हैं। Let assume मैं इस ऐप को लॉक करना चाहूँगा तो मैं इसको रिक्वायर फेस आईडी कर दूँगा और आपकी जो एप्लीकेशन है ना आपके केस में लॉक हो जाएगी। जैसे मेरी अभी एप्लीकेशन अगर मैं इसको ओपन करना चाहूँ तो पहले ये पासवर्ड या फिर फेस आईडी मांगेगी। तो जैसे मैं फेस आईडी इसको वेरीफाई करवाऊँगा एप्लीकेशन जो है ना ओपन हो जाएगी कुछ इस तरीके से, राइट। सो, काफ़ी बढ़िया बढ़िया फीचर्स आए हैं फेस टाइम के भी, और भी बहुत सारे फीचर्स हैं मैंने नोट कर रखे हैं। iPhone xr की मैं फ़ीचर्स की वीडियो अलग से लेके आऊँगा। बाकी अब मैं बात करता हूँ परफॉर्मेंस की। सो, दोस्तों iOS eighteen में ना iPhone xr आ, कुछ ज़्यादा स्लो नहीं हुआ, मैं कहूँगा कि बढ़िया हैंडल कर रहा है iPhone X R iOS eighteen को। और एक और चीज़ मैं प्रूव कर दूं कि iOS seventeen dot six dot one से थोड़ा सा मेरे को अभी स्लो फील हो रहा है। जैसे iOS eighteen का जो है ना iPhone XR के ऊपर भार सा पड़ गया है। सो जैसे आपके ऊपर ज़्यादा भार डाल दूं तो वो आप बेंड होके चलोगे या आप थकावट फील करोगे। Exactly same iPhone X R feel कर रहा है चलाने में, मैं ये बाल ये बोल रहा हूँ क्योंकि ऐप ओपनिंग स्पीड में थोड़ा लैग है। कोई किसी ऑप्शन में मैं अगर शिफ्ट करता हूँ बैटरी सेक्शन या सेलुलर तो मेरे को डबल टैप करना पड़ता है। सो किसी भी नई चीज़ में अगर मैं क्लिक करूँ तो iPhone XR just एक सेकंड का लैग ले रहा है और फिर आगे शिफ्ट कर रहा है। सो, अभी देखो कि मैंने ये ये वेदर ऐप में जस्ट जंप किया, सो iPhone XR ने कुछ प्रीटी गुड टाइम ले लिया है। सो, यहाँ पर मैं बोलूँगा कि iPhone XR जो है ना अभी iOS eighteen में स्लो फील कर रहा है। होप सो चीज़ें आगे जाकर बढ़िया होंगी आईफोन के लिए। क्या मेरे केस में ही ऐसा हो रहा है या फिर आपके केस में भी है? अगर आपने iPhone XR में अपना अपडेट इंस्टॉल किया है so do let me know in the comment section. Battery life की बात करूं तो दोस्तों बैटरी लाइफ जो है ना वो ठीक ठाक है। हो सकता है मेरे केस में मेरी बैटरी ख़राब हो गई हो या फिर I mean XR जो है ना iOS eighteen पे परफॉर्म ही ऐसा करा हो। So I need some more time कि मैं आपको बैटरी के रिगार्डिंग कुछ भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकूं। अगर मैं इतनी जल्दी आपको बैटरी के रिगार्डिंग बता दूंगा सो ये थोड़ी जल्दबाजी हो जाएगी। XR के लिए कोई भी स्टेटमेंट्स ऐसे मैं प्रूव नहीं कर पाऊँगा, राइट। सो अगली वीडियोज़ में ना मैं आपको iPhone XR की परफॉर्मेंस के बारे में बताऊँगा, कुछ गीक बेंच टेस्ट करेंगे इसके ऊपर, पबजी टेस्ट करेंगे। सो काफ़ी सारी टेस्टिंग जो है ना मैं इस फ़ोन में करने वाला हूँ कि चार्ज iOS eighteen में कितने टाइम पर हो रहा है और चार्ज लूज़ कितने टाइम पर कर रहा है, क्या अगर मैं यूज़ करता हूँ, सो ऐसी चीज़ें। सो स्पीकर वगैरह भी परफेक्ट चल रहा है, वाईफाई ब्लूटूथ वगैरह फ्लॉलेसली काम कर रहा है। So I don't think so कि मेरे को कुछ ज़्यादा बड़ी इश्यूज़ आ रहे हैं, जस्ट थोड़ा सा स्लो फील हो रहा है और बैटरी थोड़ी जल्दी ड्रॉप कर रहा है। सो बस मेरे को थोड़ा यही कंसर्न है XR के रिगार्डिंग, और ये मैंने फोर्टीन प्रो में कन्वर्ट कर रखा है। Any how I I think मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। So this was the video for X R. बाकी ओवरऑल जो है ना परफॉर्मेंस सही है। अगर आपको आ, मतलब कीननेस है जानने की iOS eighteen में क्या क्या फीचर्स आए अपने फ़ोन में आप यूज़ करना चाहते हो, तो आने वाले कुछ ही टाइम पे आपको iOS eighteen का अपडेट देखने को मिल जाएगा, तो आप इंस्टॉल कर सकते हो। अगर आपको इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है कि भाई मैं सॉफ्टवेयर पुराने से भी चला लूँगा काम, तो आप अभी अपडेट ना करना, हो सकता है क्योंकि अपडेट करने से आपकी बैटरी हेल्थ या डिस्प्ले में कोई इशू आ सकता है। सो अगर आपको इतनी ज़्यादा मतलब अंदर से चुल नहीं मच रही कि अपडेट करने की, सो आप अपडेट को बिना फ़ोन को बिना अपडेट किए रख सकते हो एटलीस्ट एक डेढ़ महीने के लिए। जब iOS eighteen के बीटास जो सॉल्व हो जाएँ या फिर बग्स जो है ना सॉल्व हो जाएँ तो आप अपडेट कर लेना। So this was the video for iPhone X R for iOS eighteen update. कैसा लगा ये review, do let me know in the comment section. Thanks for watching guys, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।